बिस्मिल्लाइ रह्मानुए असलाम अलेकुम स्टूइट इस लेक्चर आफ क्लास 6 डेट इस 30th मार्श 2020 डेट इस मंडे मैथ चेप्टर 5 एक्सरसाइस 5B पेज है 74 और 75 लास्ट लेक्चर में हमने एक्सरसाइस 5B का क्वेश्चन नमबर 1 और 12 नहीं किया था और मैंने आपको कहा था यह बुक वर्क है तो यह हम बाद में करेंगे पेज 74 पे क्वेश्चन नमबर 1 और 12 है पेज 75 पे MCQ है यह सारा बुक वर्क है यह आज हम करेंगे क्वेश्चन नमबर 1 से स्टार्ट करते हैं हम लोगों ने already properties की वी है इसलिए यह हमें ज़्यादा मुश्किल नहीं लगेगा हमने true false बताना है कि यह statement true है या false है question number 1 देखे state whether the following are true or false first part is minus 12 plus 15 is equal to 15 plus minus 12 दोनों साइट को solve करें नजर तो आ रहा है कि यह true है लेकिन आप दोनों साइट को solve करें answer अगर दोनों का same आ रहा है तो इसका मतलब है यह true है अगर answer दोनों का same नहीं आ रहा तो समझे यह false है वैसे यह कौन सी property आपको लग लिए है minus 12 plus 15 15 plus minus 12 यानि A plus B B plus A यह तो commutative property है और commutative property addition में हमेशा hold कर दिये इसका मतलब है यह भी true होगा चक कर लेते है minus 12 plus 15 is equal to 15 plus minus 12 यह आ गया हमारे पास 15 में से 12 निकाला 3 plus minus minus 15 में से 12 minus कर दिया 3 आ गया 15 का sign बढ़ा था इसलिए हमने लगाया और इसको solve किया plus minus minus आया 12 यहां 3 है is equal to 15 minus 12 is 3 तो दोनों side पर 3 answer आया है इसका मतलब है first हमारे पास statement true है यह हमारे पास true है second statement देखें कहते हैं 3 plus minus 5 is an integer तो देखने में तो true लग रहा है कि 3 में से हमने minus 5 को हमने add किया है तो integer ही answer आएगा check करते है 3 plus minus minus हो जाएगा 3 minus 5 5 में से हमने 3 minus किया तो आया 2 बड़े वाले का sign लगाएंगे बड़ा वाला 5 है तो minus 2 आता है इसका answer आता है minus 2 क्या minus 2 integer है हाँ जी minus 2 integer है तो ये हमारे पास आगिया true थर्ड पर आजाएं plus 5 plus minus 5 ये है is a positive integer plus 5 है और फिर plus का निशान है फिर minus 5 है is a positive integer जो इसका answer आएगा क्या वो एक positive integer होगा चेक कर ले 5 plus minus minus और 5 minus 5 is 0 5 minus 5 is 0 और 5 में से 5 minus करें तो 0 answer आता है 0 is not a positive integer मैंने पहले भी बताया था 0 ना negative है ना ही positive है वो कह रहे हैं कि जो इसका answer आएगा वो positive integer होगा हम कहते हैं कि 0 positive integer नहीं होता इसलिए ये statement false आजाती है next को देखें minus 39 plus 14 is equal to 14 minus 39 solve करें दोनों side पे answer अगर same आता है तो true है answer same नहीं आता कर ले minus 39 bracket में plus 4 is equal to 14 14 है ये 4 नहीं है 14 minus 39 इसको solve कर लेते हैं minus 39 and plus 14 and 14 minus 39 मैंने इस रो brackets खो ली है 39 में minus plus minus होता है हमने 39 में से 14 को minus किया 39 minus and 14 14 के साथ positive sign है plus minus minus होगा 9 में से 4 निकाला 5 and 3 में से 1 तो 2 बड़ा कौन सा है 39 तो sign minus का लगेगा minus 25 और यहां हमने क्या किया 25 और यहां हमने क्या किया दूसरी साइट पर भी हमने solve किया तो 25 आया 39 बिगर है 14 से तो negative sign हमने उसका लगाया है तो साइट सेम आई है तो इसका मतलब है यह commutative property यहां पर hold कर रही है तो यह भी true हो गया आगे आ रहा है minus 32 multiply by 0 is equal to 0 0 से जब भी कोई चीज multiply होगी वो 0 ही होगी तो इसका मतलब है यह true है अगले पर आ जाते हैं यह हैं हमारे पास negative of minus 5 does not exist यह क्या बात है बई negative of minus 5 कैसे ही इन दोनों को हमने off को हटाया multiplication लगा दी minus minus plus हो गया 5 answer आ गया तो exist तो कर रहा ही तो यह इनका false हो गया तो next वरा देखें 2 multiply 3 plus 5 is equal to 2 multiply 3 यह गया and 2 plus 2 multiply 5 यह distributive law है multiplication over addition तो यह एक सही statement लिखी भी है यह नहीं कि इसी style से इन्होंने खोला हूँ है 2 multiply 3 plus 2 multiply 5 तो जो इस side का answer होगा वो same is side का भी answer होगा और answer same होगा चेक कर लें आप इन दोनों को add करें 8 आ रहा है 8 को हमने 2 से multiply किया 16 आया क्या आया एक side का answer 16 आया दूसरी side को देख लें यह आता है 6 और यह आता है 10 10 और 6 को add किया 16 आया दोनों side का answer भी same है तो यह true है इसको देख लेते हैं कि यह क्या है हमारे पास कियते हैं 3 multiply 5 प्लस माइनस 2 आगे देखें 3 multiply 5 प्लस माइनस 2 यह कोई law नहीं है बस एक equation बनाई भी है equation की दोनों side को हमने solve करना है और देखना है कि दोनों side पे same same answer आता है देख लें आप यह eighth part है 3 multiply 5 प्लस माइनस 2 यह curly bracket में इन्होंने लिखा हुआ है 3 multiply 5 प्लस माइनस 2 तो कर लेते हैं इसको solve 5 प्लस माइनस माइन माइनस आ गया और यह आ गया 3 multiply 5 is 15 and plus minus minus 2 तो यहां पे क्या आया है 5 में से 2 minus किया 3 आया और 5 में से 2 minus किया 15 में से 2 minus किया तो हमारे पास आया 13 और इन दोनों को multiply किया 9 आया यह आ गया 13 तो बोथ हार not equal तो यह हमारे पास statement हो गई false अब यह देखें 0 को हमने multiply किया है 2 प्लस 3 के साथ तो क्या यह सेम होगा कि 0 में हम 3 add करें यहां पे 1000 भी आ जाजाए और वो 0 से multiply हो जाए तो यह पूरी side 0 हो जाएगी और यहां 0 में कुछ add हो जाए तो वो नमबर खुद हो गया यह इस side पे 3 आ रहा है इस side पे 0 आ रहा है दोनो side सेम नहीं है तो यह हमारे पास false हो गया यह देखें 27 प्लस माइनस 27 यह एक दूसरे का additive inverse है एक में हम add करें वो number जो answer 0 देता है यह अगर यह 27 है इसका additive inverse minus 27 है दोनों को add किया जाए तो answer हमेशा 0 आता है देख लिए आप plus minus minus हो जाएगा 27 minus 27 इस side पे 0 आ रहा है इस side पे 54 आ रहा है तो यह भी हमारे पास false आ गया यह question number 1 था आपका book work था प्रॉपर्टी ही यूज हो रही है 2 multiply 3 plus dash is equal to 2 multiply 3 plus 2 multiply minus 3 सेम नजर आ रहा है कि 2 पहले इस से multiply हुआ है और 2 फिर blank से multiply हो रहा है बीच में हमारे पास plus कसाइन है तो यह देख लें 2 पहले 3 से multiply हुआ यह वला आ गया फिर 2 इस से multiply हुआ है जो यह चीज है ना यह यहां पर missing थी यानि minus 3 से multiply हो रहा है तो यहां पर हमारे पास आएगा minus 3 minus 3 second वाले को देखो है क्या कह रहा है minus 3 multiply by minus 4 plus dash और इस साइट पह आ रहा है minus 3 multiply by 5 यह यह इस bracket को solve करने से 5 आना चाहिए minus 4 में हम ऐसा क्या add करें कि 5 आ जाए minus 4 में अगर मैं add करती हूँ 9 क्योंकि 9 में से 4 निकालो तो 5 आ जाता है तो मैं अगर यहां पर लिखती हूँ 9 तो 9 में से 4 माइनस हुआ तो आपके पास 5 आ जाता है तो दोनों साइट बैलनस हो जाती है तो ब्लैंक में क्या आएगा 9 आएगा minus 11 multiply 7 plus 2 is equal to minus 11 multiply 7 plus minus 11 multiply what यहां पर ब्लैंक थी यहां हमें साफ पता चल रहा है कि minus 11 जाहर है इससे multiply होगा तो यहां आ जाएगा 2 यह question number 12 भी हमारा होगा अब हम आ जाते हैं हमारे अपने mcqs पे mcqs है page number 75 पे चेक करते हैं इनको क्या कह रहे है select the correct answer from the given option option given है उसमें से select कर लें कि कौन से statement match कर रही है उसके साथ on the number line which is greater minus 15 और minus 3 number line अगर आप बना रहे हो बीच में 0 है minus 3 यहां आएगा और 15 उदर जाके दूर आएगा जितना 0 से left पे जाते हैं वो number छोटा होता जाता है तो उन्हेंने का which one is greater जो look में छोटा है लेकिन minus की वज़ा से वो बड़ा हो गया है तो यहां पर हमारे पास minus 3 जो है जो c option है वो correct होगी कि minus 3 is greater क्योंकि minus अगर लगा है किसी number के साथ और वो दिखने में बड़ा है तो असल में वो छोटा है minus 3 यहां पर बड़ा है इसे छोटे की तरफ हमने लेके जाना है सबसे बड़ा क्या है इसमें यह 23 फिर है 3 क्योंकि 25 लुक में तो है लेकिन minus की वज़ा से वो छोटा होगी यह second number पे फिर यह third number पे फिर यह four number पे और यह फिर five number पे ऐसा कोई है हमारे पास यह one two three and four and five यह c option हमारे पास correct है कहते हैं write next two terms इसके लिए हमने next two terms find करनी है terms कैसे find करते हैं difference find करके जब मैंने इसमें से यह minus किया तो 11 आ रहा है और वैसे भी यह increasing sequence है यह minus 33 के बाद minus 22 आ रहा है minus 22 के बाद 11 आ रहा है minus 11 आ रहा है minus 11 के बाद इसमें हम कुछ चीज एड कर रहे है तब यह बढ़ रही है minus 33 में मैंने 11 एड किया तो minus 22 आया minus 22 में 11 एड किया तो minus 11 आया minus 11 में 11 एड करूंगी तो 0 आएगा और 0 में जब मैं 11 एड करूंगी तो 11 आएगा यह निए D वाला option हमारा correct है अब next देखें the number 0 lies to the right of minus 25 which of the following statement are true कहते हैं कि minus 25 जो है 0 जो है minus 25 के right side पे मैंने आपको यहाँ ओपर बताये था अगर यह 0 है बीच में तो 0 कह रहा है कि right side पे है minus 25 कहां होगा यहाँ पर कहीं हम कह देते हैं minus 25 है 25 है अगर 25 को देखें तो 0 तो इसके right side पे like कर रहा है और 0 lies lies to the right side of minus 25 अब हमने बताना है कि इसमें जो यह statement दी वी है कौन सी correct है minus 25 is greater than 0 false है minus minus 25 is greater than 0 minus minus plus हो जाएगा plus 25 will be greater than 0 यह true लग रही है लेकिन अगले दिखते हैं कितने 0 is greater than minus 25 0 is greater than minus 25 हम इसको select कर रहे हैं हम इसको भी select कर सकते हैं लेकिन यहां पर answer आजाता है plus 25 is greater than 0 लेकिन हमारे statement में minus 25 कर जिकर है इसलिए हम इस वाले को correct कंसिडर करते हैं B option हमारे पास true statement है next देखें कहते हैं value of 5 multiply minus 3 minus minus 3 is इसमें से कौन सी वाली value आएगी यहां multiplication हम पहले कर लेते हैं minus 15 minus minus plus 3 15 में से 3 निकाले निकाले क्यों वहीं क्योंकि minus plus minus होता है तो minus ही करेंगे 15 में से 3 minus किये तो हमारे पास 12 आया लेकिन negative sign के साथ चेक करें इन में से कोई है हां जी A option में minus 12 है next देखें कहते हैं यह integers हैं integer जी integer इस तरह भी लिख सकते हैं जीरो बीश में लगाए 12345 and so on dotted नेगेटिव साइड पर आ जाएं तो dotted है तो so on है negative integer को हम इस तरह भी लिख सकते हैं positive integer को हम इस तरह भी कि कि लिख सकते हैं non negative integer को हम इस तरह लिख सकते हैं non negative integer में यह एक जीरो है यह disturbed करता है वरना क्योंकि zero non-negative या positive number नहीं है चेक करते हैं इन्होंने क्या option दिए भी है कहते है look at the table above which of the given statement is false which one is false हमने इसको देख लिया हमें समझ भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा हम statement देखते हैं कौन सा वाला false है कहते है non-negative integer are same as positive integer कहते है non-negative integer same होते हैं जो positive integer होते हैं ठीक है non-negative कौन से होते हैं positive होते हैं तो positive तो positive के same ही होगा all the positive integer are larger than negative integer ये भी ठीक है सारे positive integer negative integer से बड़े होते हैं ये भी true आ रहा है ये भी true आ रहा है कहते है all the four categories have infinite number जी ये भी ठीक है क्योंकि so on है तो infinite number है कहते हैं D में 0 is a positive integer नहीं भई ये ठीक नहीं है 0 is not a positive integer 0 is neither positive nor negative 7 पर आज़ें कहते हैं the product of more than 2 integer of unlike sign more than 2 integer उनोंने कहा है यानि 2 से ज्यादा अभी तक हम 2 की multiplication कर रहे थे अगर 2 से ज्यादा unlike sign हो तो क्या आएगा is always a negative integer is always positive integer is always negative integer if there are odd number of negative sign कहते हैं is always a negative integer if there are odd number of negative sign none of the above ये मैं आपको बता देती हूँ कि integer of unlike sign आ रहे हमारे पास आ रहे है अगर sign होंगे negative यानि 1 माइनस का sign हो तो माइनस आता है 3 माइनस के sign हो तो माइनस आता है 5 माइनस के sign हो तो माइनस आता है लेकिन अगर 2 दफा माइनस के sign multiply हो रहे है तो positive आएगा 4 दफा माइनस के sign multiply होंगे तो positive आएगा odd number जब भी होगा वहाँ पर माइनस आजाएगा अगर माइनस मल्टिप्लाइ हम कर रहे हैं तो हम पर C option जो है वो true है अगले page पर आजाए page 70 6 है 8 है कहते हैं illustration show the distribution law of multiplication जी हम देख लेते हैं कि ये show भी कर रहे distribution law के नहीं कहते हैं कि इसमें जो option दी रही है कि वो true है not always false true false and true distributive law works with subtraction 2 इसमें से कौन सबला हमारे पास सही आ रहा है ये हमारे पास five आमारे पास bars है one two three four five इदर भी यूं कर के दिये हैं लेकर यहां इकठा कर के दिया है यहां हम देख लेते हैं five bar को हर बार को five five में divide किया हुए green three है यहां पर भी green three है यहां पर भी green three है यहां पर भी यहां पर भी और two two करके yellow है इसका मतलब है ये कितने bars है five bars है ठीक है five bars को हमने किस तरह multiply कर दिया या तो इनको add कर दो same same है इसलिए हम multiply कर रहे हैं कि तीन एक जैसे चीज़े हैं और प्लस दो एक जैसी चीजे हैं, तीन एक जैसी चीजे हैं हर एक में और दो एक जैसी है, अगर मैं इसको खोलती हूं, डिस्ट्रिबुटिव ला के तरह से 5 multiply 3 हो जाएगा और 5 multiply 2 हो जाएगा और बीच में plus का निशान आएगा, तो इन्होंने भी क्या इस तरह खोला हुए देखें 5 multiplied 3 plus 5 multiplied 2 तो इसका मतलब है कि इन्होंने distributive law सही लखाया हुए इन्होंने उपर लिख भी दिया हुए shows the distributive law of multiplication उन्होंने show किया हुए distributive law of multiplication की तो इसमें जो option C हमारे पास true का वो हम select करते हैं 9 पे देखें कहते हैं associative law associative law हमें पता है associative में 3 numbers हम use करते हैं ABC इन्होंने XYZ लगाया हुए चेक कर लें इसको X plus Y plus Z is equal to X plus Y plus Z sequence change किया हुए bracket में डाला हुए लेकिन दोनों side पे ठीक है और कहते हैं यह हो A multiply B multiply C और यह equal हो सकता है इस तरह भी कि A multiply B multiply C brackets को हमने change किया यह मैंने दोनों आपको कराए में तो यह multiplication का associative law है यह हमारे पास addition का associative law कहते हैं true for addition and multiplication लग तो यह सही रहा है आगे क्या कहते हैं true for addition only no कहते हैं false नहीं false भी नहीं है कहते हैं true for multiplication only no यह कहते है true for addition and multiplication यह वाला option हमारा ठीक है क्योंकि ये addition के लिए भी ठीक है और ये वाली चीज multiplication के लिए ठीक है आगे क्या कहते हैं 10th में The value of minus 8 minus minus 8 चेक करते हैं इसको solve करके minus 8 minus minus plus 8 minus plus minus 8 में से 8 निकाला answer is 0 यहां कोई 0 है हान जी भी option हमारे पस correct आ रहा है कहते हैं in all magic square if the number are added horizontally vertically or diagonally the answer is the same ये आपको page number page number 69 और page number 66 इस पे ये statement यहां दी भी है mathematics के ट्रिक में से दी भी है कहते हैं observe the following magic square if you add vertically, horizontally or diagonally the result is always the same so ये statement तो हमारे बाद true आ रही है कि इन्होंने लिखा हुआ है कि magic square magic square के बाद के बारे में मैं आपको बताऊंगी किसी lecture में कि ये होते क्या हैं लेकिन हमेशा magic square के जो number होते हैं आप उनको vertically और ये vertically का आपको पता है क्या होते हैं अगर ये कोई square है तो कहते हैं अगर आप इसको vertically ये यहां से number को एड़ करें ये vertically है और ये यहां से number को एड़ करें ये horizontally है और कोने से कोने पर आप एड़ करें चाहे यू करें चाहे यू करें तो ये diagonally है तो numbers का जो answer होगा ना यहां इनको एड़ करें तो जो answer होगा चाहिए इनको यड़ करें जो answer होगा या इसको add करें जो answer होगा वो तीनो side से same ही आएगा so a option हमारा true है कि ये statement हमें true कह रही है आपको मैंने एक बात बतानी थी कि मैं अपने youtube channel पे देख रही हूँ कि मैं जो आपको link send कर रही हूँ या sir की तरफ से जो link आ रहा है या जो videos upload हो रही है उसको आप sequence से जो है नहीं देखते हैं अगर कोई video दो parts में है कोई mistake हो जाती है हम दुबारा recording कर लेते हैं दो parts में चली जाती है तो आपका जो दिल करते हैं आप खूल लेते हो और उसको पढ़ना शुरू कर देते हो अगर आपको सही तरीके से पढ़ना है तो first part को पहले देखो फिर second part को देखो फिर third part को देखो और date को ज़रूर देखो क्योंकि date wise हम चल रहे हैं आज जैसे 30th है तो मैंने 30th का upload करना है लेसन और यह मेरा एक ही इन्शाला एक ही पार्ट होगा इसमें पार्ट में नहीं जाएगा एक ही होगी इसकी वीडियो अगर किसी वीडियो की दो से तीन पार्ट हो जाते हैं तो kindly आप उसका first part पहले देखें second बाद में देखें और third सबसे last में जितने parts हो उसी के तर्टीब से लेखें यह नहीं कि जहां से दिल किया खोल लिया और उसको पढ़ना शुरू कर दिया इससे आपके मसाइल बढ़ेंगे हमने तो lecture record करके आपके लिए भी जवा दिया लेकिन आप proper तरीके से उसको देखो ताके आपको ज्यादा अच्छे से समझाए बाद में आपको मसले होंगे हमें मसला नहीं होगा क्योंकि हमने पढ़ाना है अगर आप दुबारा पूछे होगे तो हम दुबारा पढ़ा देंगे लेकिन मसला आपको होगा कि अभी आपके पास time है free time है आप इसमें ज्यादा अच्छे से पढ़ सकते है तो kindly kindly six class हो चाहे seven class हो आप लोग sequence से देखो date को भी sequence date कौन सी है और part की भी sequence देखो और class six आपको जो है ना मैं आपको शिकायत लगा दूँ आपकी अपनी ही शिकायत लगा दूँ कि आप लोग attendance नहीं लगा रहे seven class माशाललह से अच्छी सी attendance लगाती है class भी mention करती है और remarks में भी लिखती है कि अगर उनको कुछ समझ नहीं आ रहा तो remarks में लिख देती है कोई confusion हो तो remarks में लिख देती है comment जरूर मैं पढ़ती हूँ आप लोगों के आप लोगों की attendance नहीं है six class मुझे नहीं पढ़ता पता चल रहा कि आप सिर्फ view करते हो और बंद कर देते हो view करते हो और बंद करते हो मुझे मैंने सिर्फ सर बिलाल के status पे एक बच्ची को पढ़ते हुए देखा मुझे उस बच्ची का नाम नहीं पता six class की बच्ची जैनब नजर ने भी जो seven की उसको भी देखा लेकिन six class की बच्ची को मैंने देखा है कि वो पढ़ रही है math लेकिन उसने भी अपना नाम mention ने किया comments में six class आपके attendance नहीं आरी seven की आरी है बट six class की नहीं आरी आप please attendance को make sure करें लगाएं अपनी attendance और sequence से देखें वीडियोस ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझाएं अपना ख्याल रखिएगा मुझे दूाओं में याद रखिएगा thank you so much अलाफेस